Hello everyone, I am Neha vedwan. तो ये जो आपके सामने सेंटेंस है, इसमें जैसे कि आपने बोला है कि यहाँ पे आपने कॉमा कार के बाद जो कॉमा लगाया हुआ है ये गलत है या सही है, तो ये आप ध्यान से देखिएगा, ये बिल्कुल गलत है। आप कॉमा की यहाँ पे ज़रूरत ही नहीं है, वो कैसे नहीं है वो हम देख लेते हैं। सबसे पहले सेंटेंस देखते हैं, the man. अब यहाँ पे जो मैन है, अब ये मैन के बाद जो इसकी वर्ब है, ये आपका the man है, ये आपका सब्जेक्ट है। अब यहाँ पे देखो, इसके बाद है that stole my car. अब यहाँ पे जिसने मेरी क्या की है, कार चुराई है। अब यहाँ पे दैट क्या है, एक सब्जेक्ट की तरह काम कर रहा है। स्टोल आपकी वर्ब हो गई और my car, माई आपके क्या हो गई, पजेसिव एडजेक्टिव, और कार आपका नाउन हो गया। तो it means यहाँ पे एक क्लोज कंप्लीट हो रही है, तो that stole my car ये आपकी एक क्लोज हो गई, क्लियर। और यहाँ पे ये जो the man है, इसकी यहाँ पे वर्ब नहीं है, इसकी वर्ब है आपकी is in jail. तो ये बता रहे हैं कि ये जो मैन है ना, ये जेल में है। अब इसकी वर्ब से पहले अगर आप कोमा लगा दोगे तो फिर यहाँ पे ये सेंटेंस अलग हो जाएगा, तो इसलिए यहाँ पे कोमा की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। अब the man, अब ये जो इज़ है ना, ये the man के लिए वर्ब आई है, इस मैन के बारे में बता रहे कि जो मैन है ना, ये जेल में है। अब इसके बीच में ये जो क्लोज आ गई है, ये उसके बारे में बताने के लिए है कि जिसने क्या किया है, मेरी कार चुराई है। इस तरह से आप सेंटेंस को यूज़ करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.